प्यारे बच्चों, आज हम कक्षा सात के गणित की वर्कशीट नंबर एक करेंगे। वर्कशीट नंबर एक बच्चों, जो कि गणित की वर्कशीट है, पाँच जुलाई 2021 की वर्कशीट है। इसमें बच्चों देखिए एक चित्र दिया गया है ये वाला। इसमें तीन तरह की संख्याएँ बताई गई हैं, प्राकृत संख्याएँ, पूर्ण संख्याएँ और पूर्णांक। प्राकृत संख्याएँ जो हमारी गिनती होती है एक से शुरू होती है, कभी समाप्त नहीं होती, उसे प्राकृतिक या प्राकृत संख्याएँ कहा जाता है। पूर्ण संख्याएँ वो होती है जो जीरो से शुरू होती है, गिनती इसके अंदर आ जाती है जीरो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, इस तरह से ये चलती रहती है। जबकि पूर्णांक जो होते हैं बच्चों, माइनस की संख्याएँ और प्लस की संख्याएँ जितनी होती है, जीरो भी इसमें आ जाता है, सारी पूर्णांक होती हैं। अब कुछ प्रश्न दिए गए हैं, सही और गलत बताइए। जीरो सबसे छोटी प्राकृत संख्या है। हमें पता है प्राकृत संख्या एक से शुरू होती है, जीरो इसमें नहीं आती, इसलिए ये जो है प्रश्न गलत है। माइनस सात एक पूर्णांक नहीं है, ये भी गलत है, क्योंकि माइनस सात एक पूर्णांक होता है। माइनस और प्लस की सारी संख्याएं पूर्णांक होती हैं, जो अपने आप में पूर्ण होता है वो पूर्णांक होता है। नीचे दी गई तालिका को पूरा करें और दिए गए प्रश्नों के उत्तर तालिका का उपयोग करके लिखें। तो बच्चों देखिए कुछ संख्याएं दी गई हैं, हमें पता है सम संख्याएं कौन सी होती हैं, उनको हमें टिक लगाना है। सम संख्याएं दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह और सोलह, ये सम संख्याएं होती हैं। और विषम संख्याएं बच्चों, विषम संख्याएं जो सम संख्याएं थी उनके विपरीत होती हैं। एक, तीन, पाँच, सात, नौ, इन्होंने टिप पहले ही टिक लगाया हुआ नौ को, ग्यारह, तेरह, पंद्रह, जो दो से भाग नहीं होती वो विषम संख्याएं होती हैं। अभाज्य संख्याएं एक न तो भाज्य होती है न अभाज्य, तो किसी में भी नहीं आएगा एक, इसलिए सबसे पहली जो संख्या है वो दो होती है अभाज्य संख्या। उसके बाद बच्चों दो के बाद तीन आती है, उसके बाद पाँच, फिर सात, नौ नहीं होती, उसके बाद ग्यारह, ग्यारह के बाद तेरह, ये बच्चों अभाज्य संख्याएं। भाज्य संख्याएं, भाज्य में संख्याओं में चार आती है सबसे छोटी संख्या, उसके बाद छः, उसके बाद आठ, नौ, दस, उसके बाद बारह, चौदह, पंद्रह और सोलह। ये भाज्य संख्याएँ होती है। भाज्य और अभाज्य, भाज्य वो होती हैं जो जिनके गुणनखंड होते हैं, दो या दो से अधिक गुणनखंड होते हैं। अभाज्य संख्याएँ वो होती हैं जिनके दो से ज़्यादा गुणनखंड नहीं होते, जो एक और खुद से भाग होते हैं केवल। गुणनखंड सभी गुणनखंड इनके लिखे, जैसे एक का एक और दो, एक हो गया, दो का एक और दो हो गया, तीन का बच्चों एक दो तीन हो जाएगा, चार का एक दो तीन चार आ जाएगा। पाँच के गुणनखंड बच्चों इस तरह से आप लिख सकते हैं, पाँच के एक दो तीन चार पाँच, इस तरह से सारे गुणनखंड आप इनके लिख लें। छः के गुणनखंड बच्चों एक दो तीन और उसके बाद बच्चों छः, चार और पाँच नहीं होते। पाँच के गुणनखंड बच्चों जो ऊपर ही गलती से लिखे गए थे, पाँच के गुणनखंड एक दो और तीन नहीं होता, चार नहीं होता, फिर पाँच होता केवल। चार के गुणनखंड बच्चों एक दो और चार थे। उसके बाद सात के गुणनखंड एक और सात, सात के गुणनखंड एक और सात, छः के ये हो जाएंगे, पाँच के गुणनखंड ये हो जाएंगे, चार के ये हो जाएंगे। आठ के गुणनखंड बच्चों हो जाएंगे एक दो चार और आठ, जिससे ये डिवाइड होता है, जिससे ये भाग होता है वो इसके गुणनखंड होते हैं। तो नौ के गुणनखंड एक तीन और नौ, इस तरह से आप ये गुणनखंड लिख सकते हैं। ग्यारह के गुणनखंड बच्चों एक और ग्यारह हो जाएगा। बारह के गुणनखंड आप लिख सकते हैं, बारह के गुणनखंड लिखेंगे एक दो तीन चार छः और बारह, तो इस तरह से लिख सकते हैं। तेरह के गुणनखंड लिख सकते हैं एक और तेरह। चौदह के गुणनखंड लिख सकते हैं एक दो और चार पाँच छः सात, सात होता है और चौदह होता है। इस तरह ये आप लिख लेंगे। पंद्रह के गुणनखंड लिखेंगे तो एक तीन और पाँच और पंद्रह। सोलह के बच्चों एक दो चार, चार के बाद बच्चों आठ, आठ के बाद सोलह। तो इस तरह से आप ये गुणनखंड लिख सकते हैं सभी के। क्या आपने देखा कि अभाज्य संख्या के केवल दो गुणनखंड होते हैं? बिल्कुल होते हैं, दो ही गुणनखंड होते हैं।
तो इस तरह से गुणनखंड लिखें। वे सभी संख्याएं लिखिए जिनके गुणनखंड विषम संख्या में हैं। तो वे सारी संख्याएं आप लिख लें ऊपर से जिनकी, जिनके गुणनखंड विषम संख्या में हैं। तो विषम संख्या वाले गुणनखंड आप लिखें। तो जैसे एक थी, उसके बाद तीन थी, एक और तीन, सारे विषम होने चाहिए बच्चों। एक और तीन, एक और पाँच, ये, उसके बाद एक और सात और एक तीन, ये विषम, ये भी है, नौ भी है। उसके बाद ग्यारह है, ग्यारह के बाद तेरह और तेरह के बाद पंद्रह, ये लिख सकते हैं। इनके गुणनखंड विषम संख्या में हैं। वे सभी संख्याएं लिखिए जिनके गुणनखंड सम संख्या में। इसके विपरीत जो संख्याएं बच गई वो सम संख्या वाले गुणनखंड वाले हो जाएंगी संख्याएं। दस और बारह के सारों गुणनखंड लिखिए। दस और बारह के सारों गुणनखंड लिख दीजिए। जैसे दो, उसके बाद फिर ऐसा, ऐसे गुणनखंड लिखने जो दोनों को डिवाइड करते हों, सारों अथवा कॉमन। जैसे दस के जो गुणनखंड होते हैं बच्चों, एक, दो और पाँच और दस होते हैं। और बारह के गुणनखंड होते हैं एक, दो, तीन, चार, छः और बारह। इनमें से छांट कर लिखिए जो इनमें कॉमन है। तो कॉमन जो है एक और दो है, एक और दो, तो ये सारों गुणनखंड हो जाएंगे बच्चों। तो इस तरह से एक और दो इसके सारों गुणनखंड हैं। क्वेश्चन नंबर तीन देखिए, छायांकित भाग को भिन्न से सुमेलित कीजिए। एक बटा दो, एक बटा दो का मतलब है कि आधा हिस्सा जिसका शेडेड किया गया हो या छायांकित किया गया हो। एक बटा तीन, एक बटा तीन हिस्सा यानी तीन में से एक हिस्सा जिसका छायांकित किया हुआ है, ये हो जाएगा। एक बटा चार जिसका चौथा हिस्सा छायांकित किया हुआ, चार में से एक हिस्सा छायांकित किया हुआ है। एक बटा पाँच का मतलब है कि पाँच में से केवल एक हिस्सा छायांकित किया हुआ है और दो बटा दो अथवा एक पूरा हिस्सा छायांकित किया हुआ है। दिए गए गोलों को इस प्रकार सही अंकों से भरिए ताकि जोड़ने या घटाने पर बीस उत्तर आए। तो बीस उत्तर आना चाहिए बच्चों। अब यहाँ से हम शुरुआत करते हैं। क्या इसके अंदर सोलह हम लिख दें, सोलह प्लस चार बीस हो जाएगा। पच्चीस में से यदि पाँच घटा दें तो बीस मिलेगा। उनतीस में से नौ घटा दिया जाए बीस मिलेगा। और बीस में यदि जीरो जोड़े तो बीस आ जाएगा। एक में यदि उन्नीस जोड़ दिया जाए तो बीस आ जाएगा। तैंतीस में से तेरह घटा दीजिए बीस आ जाएगा। और चालीस में से बीस घटा दीजिए बीस आ जाएगा। सत्रह में तीन जोड़ दीजिए बीस आ जाएगा। तो इस तरह से आप इसको फिल कर लेंगे बच्चों। तो ये थी मैथ की वर्कशीट बच्चों। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।